बीजेपी पिछले एक दशक से सत्ता में है पर इनके मुताबिक आज भी हिंदू खत्रे में है क्या ये हकीकत है या फिर बीजेपी हिंदूों को इस डर में रखकर अपनी राजनीती चमका रही है 2014 से बीजेपी अपने जूटे प्रापगांड़ा से कॉंडरिस की लेगसी को मिटाने की पुर्जोड कोशिश करी है सरकार और ऐसे वित्तमंत्री से हम क्या उमीद करें जो प्यास के बढ़ते दाम के सवाल पर कहती है कि दाम बढ़ते हो तो बढ़ने दो मैं प्यास नहीं खाती है स्कूल कॉलिज के फीस बढ़ते हैं तो बढ़ने दो हम शिक्षा नहीं भक्त बढ़ाते हैं उस पीरिड में उनी लोगों को मिले जिनकी शिफारिश ये बीजेपी के कार्य करता हूं सकता की लालच में ना फैलाओ समाज में दुरूवी करन का रोग आपकी हस्ती मिटा देंगे हम भारत के लोग अध्यक्षमाहुदय आपने मुझे बज़िट के उपर बात करने के लिए मौका दिया मैं आपका तह दिल से शुक्रियादा करते हूं हम भारत के लोग जो हमारे सवविधान की प्रस्तावना है इन चार शब्दों में भारत की ताकत और महांता छुपी है न कोई जात न धर्म न भाशा न पहराओ सिर्फ हम भारत के लोग इसी में ही हमारी पहचान है और इसी में हमारी गरीमा बसी हुई है पर पिछले कुछ सालों में इस पहचान को इसी ताकत को धर्म की राजनीती से कमजोर बनाया गया है आज 2024 के बजट पर बात करने के लिए आपने मुझे मुझे मौका दिया मैं थोड़ा आपको इतिहास में ले जाना चाहती हो हम सब जानते हैं और पूरा विश्व ये मानता है कि कुछ शत्कों पहले भारत सोने की चिडिया थी उस समय जीडीपी और इस प्रकार की चीजे नहीं थी पर भारत एकनॉमिकली और कल्चुरली विश्व की एक महाशक्ती थी और हम ये भी जानते हैं कि भारत में शूर वीरो की कोई कमी नहीं थी बावजूद इसके मुठी भर हमलावारों ने हमें कई बार लूटा और ना सिर्फ लूटा हमें सेक्डो साल गुलाम बनाया रखा ऐसे क्यों हुआ पहले मुगल फिर अंग्रेज ने भारत पर राज किया ये वो कर पाय क्योंकि सोना चांदी हीरे जवारत पैसे की कोई कमी नहीं थी लेकिन कमी सिर्फ एक बात की थी और वो थी सामाजिक एकता की धन, दौलत, ताकत, कुछ, मुठी भार राजाओं और समाज के ठेकेदारों के पास थी 90 प्रतिशत समाज प्रताडित था और मैं ये कहूंगी कि जान बूच कर इनी समाज के ठेकेदारों के द्वारा देश गरीब रखा गया था आज हमारा देश दुनिया की पाँचवी लाजिस्ट एकॉनिमी है और मुझे ये उमीद ही नहीं बलकि पूरा विश्वास है कि हम जल्दी दुनिया की पहले नंबर की एकॉनिमी बनेंगे क्योंकि इसके प्रगिती की मजबूत नीव स्वतंत्रता के बाद के सरकार ने रखी थे पर इसी के साथ आज हम समाजिक तौर पर जात पात धर्म की शाखाओं में बिखरते जा रहे हैं कमजोर होते जा रहे हैं फिनांशल इनेकॉलिटी बढ़ती जा रही है पैसा और सत्ता कुछ छन ठेकेदारों के पास संचित हो रहा है या मैं ये कहूंगे कि सत्ता की लालसा में ऐसा करवाया जानबूच के जा रहा है मेरी ये सब बाते कहने का तातपर्य यही है कि समाज की प्रगिती सिर्फ मजबूत एकॉनिमी से ही नहीं समाज की एक्ता में है और हमें इतिहास में हुई गल्तियों को दोहराने से बचना चाहिए बीजेपी पिछले एक दर्शक से सत्ता में है पर इनके मुताबिक आज भी हिंदू खत्रे में है क्या ये हकीकत है या फिर बीजेपी हिंदूों को इस डर में रखकर अपनी राजनीती चमका रही है आप बताए जो संस्कृती हजारों साल गुलामी के जंजीर में जखडी पड़ी है रहने के बावजूत जिंदा है जिंदा ही नहीं सारे विश्व में अपना डंका बजा रही है वो खत्रे में कैसे आ सकती है पर फिर सोचने पर मुझे महसूस होता है कि बीजेपी और उनकी नीतिया के वज़े से हिंदू खत्रे में है एक नदी के बाहव की तरह बहती चली आ रही हमारी हिंदू संस्कृती है सामने आने वाले हर कटरता के पहाड़ों को काटते हुए हर पत्थर के सेंद लगाते हुए वो बह रही है उसके बाहव को ना कोई तलवार काट सकती है ना ही कोई पहाड रोक सकता है पर आज दुर्भाग्यवश उसी नदी के बाहव रोक कर कटरता में ढालने की कोशिश की जा रही है और मैं समझती हूँ कि यही भारत्य संस्कृती के पतन का कारण बन सकता है अध्यक्ष महोदै डॉक्टर बाबा सहब अम्बेटकर ने बनाए गए सविधान के बदौलत पिछडे और दलित वर्ग को आरक्षन के जरिये समाज में स्थान और समान मिला पर आज वो आरक्षन भी इनके नजरों में खटक रहा है इसलिए सभी सरकारी और निम सरकारी कंपनीज का प्राइविटाइजेशन करके इंडिरेक्ली आरक्षन खतम करने का शरियंत्र बीजेपी कर रही है स्पीकर सर इनके मताबिक गए 2014 के पहले कोई भी अच्छा काम देश में नहीं हुआ और कुछ मानुभावों के मताबिक देश आजाद ही 2014 में हुआ खेर आप कितनी भी कोशिश कीजिए लेकिन इस सचाई को नहीं जटला सकते कि आज जो भारत चांड पर पहुँचा उसकी निए इसरो के रूप में पंदित नहरू जी ने रखी थी 2014 से बीजेपी अपने जूते प्रॉपगांड़ा से कॉंगरिस की लेगसी को मिटाने की पुर्जोड कोशिश करी है पर इनकी लाखों नौन बायोजिकल कोशिश के बावजूद दुनिया इस देश को नहरू गांदी का देश ही मानेगी ये दुनिया की किसी भी कोने में जब जाते है तो इनको गांदी जी के प्रतिमा के सामने ही नतमस तक होना पड़ता है ऐसी सरकार और ऐसे वित्तमंत्री से हम क्या उम्मीद करें जो प्यास के बढ़ते दाम के सवाल पर कहती है कि दाम बढ़ते हो तो बढ़ने दो मैं प्यास नहीं खाती स्कूल कॉलिज के फीस बढ़ते हैं तो बढ़ने दो हम शिक्षा नहीं भक्त बढ़ाते हैं पर फिर भी जनता की प्रतिनिदी होने के नाते मेरा दायर तो है कि मैं लोगों के प्रशने सदन में समक्ष पेश करूँ। अध्यक्ष महुदा है, पंतप्रधान किसान सन्मान योजना के बारे में मैं बोलना चाहती हूँ। पंतप्रधान किसान योजना के माध्यम से किसानों को सलाना 6,000 रुपे दे जाते हैं 2,000 रुपे तीन इंस्टॉल्मेंट्स में दे जाते हैं 2,000 रुपे दे जाते हैं लेकिन 18% फर्टिलाइजर्स के साख पे इनको GST के माध्यम से देना पड़ता है एक किसान एक साल में कम से कम एक लाख के फर्टिलाइजर्स खरीता है तो आप 6,000 रुपे देते हो लेकिन 18,000 उन से लेते हो ये किस तरह की नाइंसाफी हुई उस किसान पे आप मजाक उड़ा रहे हैं उस किसान का 6,000 रुपे देते हैं 18,000 रुपे GST के माध्यम में से लेते हो जब यूपे की सरकार थी तब फर्टिलाइजर्स औजार रुपे से GST एक्जेंट की गई थी मेरी मांग है कि 2,000 रुपे का जो अमाउंट है जो 6,000 सालाना मिलते है वो बढ़ा के 12,000 किये जाने चाहिए अध्यक्ष महुद है किसान सन्मान योजना मेरे ConstitutionC में करीबं 50,000 लोग इस योजना से वंचित है क्योंकि इसको Approvals नहीं मिल रहे है जब वो मंत्राले में जाते हैं पूछते हमारे योजना को Approval को क्या हुआ वो कहते है कि दिल्ली जाके पूछो हमें नहीं पता है तो किसान योजना किसान सन्मान योजने का intention क्या है या तो किसानों को फसाया जा रहा है किसान योजना के माध्यम में से अधियक्षमोदे फसल भीमा योजना महाराष्टरा में पश्चिम महाराष्टरा में शोलापूर सांगली सातारा कोलापूर में उड़त डाल और अरहर की डाल यहां पे उगाई जाती है लेकिन फसल भीमा योजना मिलती है सिर्व बाजरा मक् मिनिस्टर को से गुजारिश करती हूँ कि अरहर और उड़ाट के लिए भी फसल वीमा योजना के फॉर्म एक्सेट किये चुके है भर दिये हैं लेकिन फसल वीमा योजना मिल नहीं रही है अध्यक्ष्यमोर है पंतप्रधान आवास योजना अधर्निया फाइनांस मिनिस्ट जी ने कहा कि additional three crore houses घर यहां पे increase करके इस budget में दे रहे हैं लेकिन पंतप्रधान आवास योजना का target अभी तक महराश्ट्रा को नहीं मिला है क्योंकि ये योजना जो है गाउठान जमीन पे घर बांदे जाते हैं लेकिन असलियत यह है कि गाउं में गाउठान जमीन ही नह जाते हैं तो कहा जाता है कि गाउठान जमीन नहीं है गाईरान जमीन धून के लाओ हम आपको पीम आवास योजना देंगे अभी गाउठान जमीन लाएंगे कहां से तो आपके माध्यम में से मैं finance minister को request करती हूँ कि सारे collectors district collectors को आदेश दे कि जितनी भी गाउठान जमीन है गाउं में उनको गाउठान करके पंतप्रधान आवास योजना लोगों को लागू की जाए और सारे जो pending proposals है वो accept किये जाए और मेरी आप से ये गुजारिश है कि एक लाग चालिस हजार रुपैस योजना के लिए मिलते हैं ये बहुत तुटपुंजी है इसके लिए दो 50,000 दिये जाए पंतप्रधान आवास योजना के लिए अध्यक्ष मौद है मुद्रा लोन 2014 में फाइनांस प्राइम मिनिस्टर ने बड़ी अंबिशिसली मुद्रा लोन की घोशना की थी कल फाइनांस मिनिस्टर ने इसकी जो राशी है 10 लाग से लेके 20 लाग की लेकिन मु जिनकी शिफारिश ये बीजेपी के कार्यकरता उने की थी जबकि सामान्या आदमी जो है आम आदमी जो है उसको ये लोन नहीं मिला था सिर्फ कुछ चंड लोगों को ये लोन दिया गया था मेरी ये मांग है कि करोना के टाइम पे जो लाभार्ती मुद्रा लोन का कर्ज फ ठर्ण्त माफ किया जाए मुद्रा लोन का परतफेत करने का करजा है अधीयक्षिमौदार माइक्रो फाइनस और चित आपण्स जो दिये जाते हैं हमारे सेलफ हैं ग्रूप.'s को बीडी कामगारों को पावरलूम वेर्कॉस को दिये जाते हैं हमारी काफी सारी महिलाओं को लेकिन ये microfinance और चिट funds पे के उपर regulatory authority नहीं होती है इसलिए ये बेहसाब interest इन लोगों से गरीब लोगों से लेते है अध्यक्ष माउद है मुझे इस बात का दुख हो रहा है कि कल के budget के speech में हमारी अन्ना धान्य सुरक्षा योजना जो है API card डारक को अन्ना धान्य योजना का लाब नहीं मिल रहा है दस साल से करोडों लोग इस योजना से वंचित रह रहे है भूके मर रहे है और जैसे शैलजा जी ने कहा था कुपोशन का प्रमान जो है हमारी देश में बढ़ रहा है गरीब लोगों से जान बूच के एक फॉर्म गिव आप सबसिडी फॉर्म जान बूच के भरा जा रहा है उनको बिना बताए कि अगर ये फॉर्म आप भरेंगे तो आपकी फूट सबसिडी कट हो जाएंगी ये जबरदस्ती उनसे ये फॉर्म भरवा रहे हैं ताकि उनको इस योजना जो की कॉंग्रिस की योजना थी उसका लाब ना मिले और इसके वज़े से धेर सारे लोग भूके हमारे देश में मर रहे हैं मैं फाइनांस मिनिस्टर से ये गुजारिश करती हूँ कि A.P.L. कार्ड धारक को तुरंट इस योजना का लाब मिला जाए और सारे के सारे जितने भी लोग हैं उनको धान मिला जाए अधियक्षमोवद माउदय कल के स्पीच में आंधरब्रदेश और बिहार के उपर बहुत प्यार जताया गया मुझे उस बात से कोई कंप्लेंड नहीं है पर महराष्ट्रा से इतनी नफरत क्यों क्यों नहीं महराष्ट्रा की तरफ उतना ही प्यार जताया गया जो बिहार और आंध्रप्रदेश के जताया गया क्यों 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 उनको पिछले लोकसबा में कम सीटे मिली या शायद उनको अंदाजा आया कि आने वाले इलेक्शन में उनको वो चुनाव हादने वाले है मैं वितमंत्री को बताना चाहती हूँ कि महाराश्ट्रा में हिंद्वी स्वराज की नीव महाराश्ट्रा में रखी गई थी कंथर देशा, राकट देशा, दगड़ाचा देशा, महाराश्ट्र देशा ये हमारे प्यारे महाराश्ट्रा के बारे में कहा जाता है लेकिन अफसोस है कि महाराश्ट्रा की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है सिर्व महाराश्ट्रा का इस्तमाल किया जाता है अध्यक्ष्य महुद है Railways के बारे में बोलू तो Railways में Sleeper Coach की संख्या जो है वो कम कर रहे है और First Class और Second Class की संख्या बढ़ा रहे है देश का जो आम गरीब आदमी है वो Sleeper Coach से ट्रावल करता है वो First Class और Second Class से नहीं किया जाता है मैं आपके माध्यम में से made in speech माध्यम में से गुजारिश करती हूँ कि sleeper coaches की संख्या बढ़ाई जाए अध्यक्षमाउद है मेरी शॉलापूर के कुछ मांगे रखती हूँ और मैं समाप करती हूँ हमारे शॉलापूर में airport है लेकिन air service नहीं है उडान स्कीम में आया गया है लेकिन जान भूज के वहाँ पे जो चिमनी थी obstruction था वो तोड़ा गया लेकिन अभी तक वहाँ पे air service शुरू नहीं है बोरामनी airport है वहाँ पे international airport के लिए funds एक बार दिये गए लेकिन फिर funds नहीं दिये गए मैं वित्तमंत्री से गुजारिश करती हूँ कि बोरामनी airport के लिए funds दिये जाए मंगवेडा जो हमारा तालू का है वहाँ पे जो irrigation scheme है वहाँ के 35 गाओं जो है वो पानी से वंचित है मैं विनंती करती हूँ कि वो गाओं के लिए भी आप irrigation scheme जल से जल अप्रूव करें अंत में मैं यही कहना चाहती हूँ कि बीजेपी विपक्ष की अवेलना कर रहे है कि हमें इतनी seats मिली जनता ने अस्विकार किया पर आपके 400 पार का क्या हुआ पर मैं उनसे कहना चाहूँगी कि हम स्विकार करते है कि सरकार बनाने के लिए परियाब seats नहीं जीत पाए हाँ हम हमारी बाते जनता को बहतर तरीके से शायद नहीं समझा पाए लेकिन ये भी कहना चाहूँगी कि हार गए तो क्या हुआ जोला उठा के चलने ही देंगे यही ड़ते रहेंगे एक मजबूत विपक्ष के रूप में भारत की जनता की आवाज बुलंद करते रहेंगे सेफ और सिर्फ इस देश के लिए और इस देश के जनता के लिए और आखरी कुछ अब कहके मैं समाप्त करना चाहूँगी कि सत्ता की लालच में ना फैलाओ समाज में दुरूवी करन का रोग आपकी हस्ती मिटा देंगे हम भारत के लोग नमस्कार मैं हूँ एहमर अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें और हाँ सस्क्राइब करना न भूलें धन्यवाद